अस्सलाम welcome back to Insha's mom's vlogs. I hope आप सब ठीक होंगे। और जी आजकल हो रही हैं बारिशें और बहुत ही प्यारी हसीन लग रही हैं। मैंने विंडो ओपन की, मैं चले आपको दिखाती हूँ बारिश। वाह, समर की बारिश, समर की बारिश में की तो बात ही कुछ और है। वाह जी वाह, फिर नहा लिए थोड़ा जिहा। आए। इस बारिश में, समर की बारिश में तो हम नहाते होते थे। अल्लाह, मिट्टी पे स्लाइड बना लेनी हमने और नहाना खूब सारा। फिर बाद में जी जब बारिश ख़त्म होनी तो घर जाके या <laughs> घर में पकौड़े बनाने, हाइला और टीवी देखना। सावन की बरसती बारिश और जी हम और हमारे घर के काम। घर की बरसती नहीं, समर सावन की बरसती बारिश या England की बरसती हुई बारिश। इतनी प्यारी गजब की बारिश हो रही है कि यस्टरडे भी हुई थी, आज भी हो रही है और वीकेंड बड़ा ही अच्छा गुजरा क्योंकि समर की बारिश का अपना ही मज़ा है। वाकई इतना मज़ा आता है बारिश में, इतना ज़्यादा मज़ा आता है समर में कि बंदा खूब नहाए। और मुझे इतनी बातें याद आई अपने बचपन की कि इतना नाइस लगता है। मीन बाहर हमने प्ले करना, बारिश में छत पे चढ़ जाना, बाहर बारिश में प्ले करना। मुझे याद है मिट्टी की, अब तब स्लाइड वगैरह नहीं होती थी तो मिट्टी पे इस तरह से कर कर के स्लाइड हमने बनानी और फिर घर आना तो कपड़े वगैरह चेंज करके, नहा के चेंज करके फिर पकौड़े वगैरह खाने <laughs> और टीवी के सामने बैठ जाना। तो वो टाइम वाकई ही अपना है। और मैंने तो खुद बाहर निकल गई हूँ, मैंने उबैदुल्लाह के साथ मैंने कहा आज मैं नहाती हूँ, थोड़ा सा इंजॉय करती हूँ मौसम। वो भी England की बरसती बारिश है, वाकई सावन की बारिश है या England की बरसती बारिश है, तो खूब मज़ा आया। साथ में मैंने फिर जल्दी जल्दी से चाय भी रख ली और आ, मैं कि चलें जी चाय बनाती हूँ और थोड़ी सी इंजॉय करती हूँ मौसम के साथ, क्योंकि मौसम है सुहाना और चाय पीने का है बहाना। और यहाँ पे इंशा के लिए मैंने रख दी पेस्ट्रीज़, तो मैंने कहा चलें जी इवनिंग हो तो ऐसी हो। और वाह बहुत ही मज़ा आता है। अच्छा कौन कौन नहाया हुआ बारिश में? बहुत नहाई हुई हूँ मैं, मुझे बहुत अच्छा लगता था छत पे नहाना, बाहर खेलना तब फिर हमने घर पे आना तो इस तरह से पकौड़े बनाने, उसका अपना ही मज़ा है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे बस मैं पेस्ट्री वगैरह बनाई, इंशा को दी है, चाय वगैरह पी है साथ में जल्दी जल्दी से, और कपड़े मैंने चेंज नहीं किए, गीले गीले ही कपड़ों में मज़ा आता है। <laughs> भीगते हुए बाल और भीगते हुए कपड़े तो वाकई वो यादें, वो बातें, बंदा कितनी ज़्यादा बातें करे ना उतनी ही कम है। तो यहाँ पे बस अचानक मैं कह रही थी कि मेरा है फेवरेट तो फ़ायदा उठाएँ तो हस्बैंड ने कहा, जी, मेरा भी फेवरेट है कुछ तो मैं भी फ़ायदा उठाता हूँ। तो मेरे लिए बनाओ जी पकौड़े और साथ में रोटी। तो उन्होंने कहा, जी ये है मेरी फरमाइश। तो मैंने कहा, चले नहीं, इनकी फरमाइश पूरी करती हूँ क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है, सीरियसली मुझे बहुत अच्छा लगता है, बल्कि मैं इनको खुद को, खुद ही कहती हूँ कि आप कभी कभी मुझसे कोई फरमाइश करते हैं ना, मुझे बहुत अच्छा लगता है। कभी कभी फरमाइश करते हैं ऐसी तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो वो झट से गए हैं और पालक लेके आए हैं, कह रहे हैं क्रिस्पी से नाइस से आपके हाथ के पकौड़े खाने। तो मैं कहा, चले जी ठीक है, नो प्रॉब्लम। तो साथ में आपके लिए भी बना देती हूँ। तो बस मैंने ये थोड़े I think मेरे पास हाफ़ आवर है, हाफ़ आवर से वन आवर इसके अंदर मैंने सारे इनके पकौड़े बनाने हैं, रोटी बनानी। जल्दी से मैंने झटपट आटा गूंद लिया है और बस रायता भी साथ में जल्दी जल्दी से बना लिया है, पकौड़ों की प्रिपरेशन कर रही हूँ। तो मैंने कहा चलें जी झट से Husband Ki Frmaish पूरी करते हैं, क्योंकि कभी कभी कोई कोई ही करता है और मुझे बहुत अच्छा लगता है फरमाइश पूरी करना। बस वैसे ही पकौड़ों का मिक्सचर हो रहा रेडी और सीरियसली पकौड़े हों और साथ में चाय हो, समोसे हों, साथ में चाय हो और जी हम हों और हमारी बातें हों और बहुत ही मज़ा आता है। बहुत ही वो टाइम होता है जब मैं बारिश में नहा रही थी ना उबैदुल्ला के साथ, इंशा ने पहले नहा लिया था, बाथ ले लिया था, इसलिए वो बाहर नहीं आई, लेकिन उसने मिस कर दिया। तो आ, मैं कह रही थी कि सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह कि अल्लाह ताला कैसे ये बारिश बरसाता है। छोटे होते हम कहते थे कि लो जी अल्लाह ताला ऊपर से शावर चला देता है, ये पाइप लगा देता है तो बारिश हो जाती है। और लेकिन ये वाकई कितना बड़ा सिस्टम होता है जो अल्लाह ताला चलाता है, फिर उसमें से वो बारिश होती है और हम उसमें भीगते हैं। और विंटर में तो तोबा तोबा हम करते हैं, हर मीन डार्क है, ये है वो है, लेकिन summer is best best weather और खूब इंजॉय करना चाहिए। मैंने तो खूब इंजॉय किया मोहम्मद के साथ और उसके एक्सप्रेशन देखने वाले थे जब वो बारिश में भीग रहा था तो अजीब सा फील कर रहा था, फिर देख रहा था कि क्या हो रहा है इस तरह से ना, तो उसने भी थोड़ा सा मेरे साथ इंजॉय किया तो बहुत बहुत ही मज़ा आया। सीरियसली वो बचपन के दिन, स्लाइड्स, वो प्ले करना पानी में, मीन जंप करके स्प्लैश स्प्लैश करना वो वाला, और साथ में फिर दूसरे प्ले करने, और जब घर आना लौट के तो कभी कभी अम्मी की भी डांट पड़नी। <laughs> वो डेज़ वाकई अनमोल है। और आजकल के यहाँ के वैसे बच्चे, उनको वो वाला थोड़ा सा बचपन हमारे जैसा थोड़ा सा मुयस्सर नहीं है, उनके लिए इतना पॉसिबल नहीं है, लेकिन करना चाहिए, करना चाहिए वाकई। I think मैं कहती हूँ कि हमारा बचपन कुछ ज़्यादा ही अच्छा था।
बहुत अच्छा था, बहुत ही ज़्यादा। और अक्सर सब मदर मेरे साथ अग्री कर रही होंगी, जिन्होंने ये सब कुछ देखा है, ये जो सब कुछ किया है तो ज़रूर मुझसे अग्री कर रही होंगी। <laughs> तो बस ये पकौड़े हो गए हैं गरम गरम रेडी और आज इसमें मैंने ज़ीरा पाउडर डाला है और बहुत ही डिफरेंट टेस्ट आया है ज़ीरा पाउडर का पकौड़ों में। और बेसन तो हमेशा थोड़ा रखना चाहिए तो बहुत ही अच्छे बनते हैं और क्रिस्पी भी बनते हैं, अगर अनियन ज़्यादा हों और पालक। तो बस साथ में मैंने रोटी भी गर्मा गर्म बना रही हूँ तो हस्बैंड को दी है आवाज़ जी चले आ जाएँ और खा लें और वो बहुत खुश होने वाले हैं। इसलिए आप लोग भी अपने पार्टनर का ज़रूर ख्याल रखा करें। बहुत छोटे छोटे से काम करने से छोटी छोटी सी खुशियों से ही हमारी फैमिली हैप्पी हो जाती है, हमारे पार्टनर हैप्पी हो जाते हैं और हमें पता भी नहीं चलता है। छोटी छोटी खुशियों में ही हमारी बड़ी बड़ी सी हैप्पीनेस छुपी होती हैं, जो कि बहुत ही अच्छी लगती है, बस ढूँढने की और उनको पूरा करने की देर होती है। और जी मैं यहाँ पे रोटी बना रही थी और साथ में क्या हुआ कि मैंने नोट किया कि मेरी रोटी फूल नहीं रही है, क्या हुआ कि चूल्हा ही बंद हो गया है। <laughs> पता नहीं उसके वो क्या हुआ और मैं हैरान हो रही थी और यहाँ पे मुझे अभी पता नहीं चला था। फिर बाद में मैंने नोट किया कि हाँ गर्म नहीं लग रहा है, I think ये चूल्हा ही बंद हो गया है। तो फिर मैंने नोट किया, मैं कि हैं ये क्या है, तो फिर मुझे दोबारा से जलाना पड़ा। अच्छा ऐसे ऐसे किस किस के साथ होता है। खैर मैं वाकई आज सुबह से बैठी नहीं हूँ, बस कुछ कर रही थी, फिर काम किया, फिर जी हस्बैंड ने फरमाइश कर दी ये है वो है, तो बस अब आप लोगों के लिए बैठी हूँ और आप लोगों के लिए एडिट कर रही हूँ और फिर इसको अपलोड करूँगी। तो I hope आप लोगों को ज़रूर मज़ा आएगा और बस आप लोग भी अपनी बारिश को खूब इंजॉय किया करें। और I think Pakistan वालों को बारिश की ज़्यादा जल्दी होती है क्योंकि वहाँ पे इतनी ज़्यादा गर्मी होती है, इतना हॉट होता है, वेदर वार्म होता है, तो उनका दिल करता है कि बारिश होती रहे होती रहे होती रहे। तो बस अच्छी भी लगती है तो होनी भी चाहिए क्योंकि वहाँ पे गर्मी इतनी ज़्यादा है। तो बस अच्छा यहाँ पे क्या कहते हैं, मैंने पकौड़े वैसे थोड़े से बनाते, ज़्यादा नहीं बनाए क्योंकि ज़्यादा हो तो ज़्यादा खाए जाते हैं, ये आ, बड़ी ही अच्छी बात है। और थोड़े से बनाए थोड़े खाए जाएंगे, तो स्पेशल बनाया आज हस्बैंड के लिए अम्मी के लिए, तो वो तो खूब इंजॉय करने वाले हैं। और मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि जब हस्बैंड को ये रोटी और पकौड़े की कैसी आदत पड़ी, मैंने नहीं डाली ना इनको पता था। ये दरअसल दो तीन साल पहले गए थे पाकिस्तान, तो गए थे मरी। मरी में जब रास्ते में एक ऐसी जगह आती है जहाँ पे ये पकौड़े और रोटी वहाँ पे अवेलेबल होती है और वहाँ पे लोग खाते हैं बहुत ही शौक से, तंदूर की रोटियाँ होती हैं, साथ में पकौड़े होते हैं, रायता होता है। तो मुझे भी याद है हमने वहाँ पे खाया था और बहुत ही मज़ा आया था, बहुत ज़्यादा। तब से हस्बैंड कहते हैं जब भी पकौड़े बने तो मेरे लिए रोटी ज़रूर डालना और भूलना नहीं है। तो तब से इनको शौक़ होता है और बहुत लाइक करते हैं, बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं। वो बहुत कम बाहर वाले कंट्रीज़ में वो हस्बैंड्स होते हैं जिनको देसी फूड पसंद आता है। <laughs> तो मेरे हस्बैंड उनमें से हैं माशाल्लाह कि वो सब कुछ खा लेते हैं, इंग्लिश भी, देसी भी, दूसरा भी। तो अच्छा लगता है कि कहते हैं ना कि हर टेक्सचर होना चाहिए, ये नहीं कि यही खाना है या यही खाना है, नहीं, I think double होना चाहिए, टू इन वन होना चाहिए। तो इसलिए तो बढ़ गई यहाँ पे रोटी और उनको मैंने आवाज़ दी, उनको सर्व करूँगी। और वो जी साथ में मैच देखते हैं। आज मैच लग रहा है जी England का, और England ka Match है और कौन सा नाम भूल गया मुझे, सॉरी। <laughs> ये समथिंग क्या नेम था मुझे याद नहीं आ रहा। तो वो मैच लगा है तो उन्होंने मैच देखना है और अपना जी खाना एंजॉय करना है। तो बस मुझे इंतज़ार का, अपनी तारीफ़ लेने का, क्योंकि वो मेरी तारीफ़ करते हैं खाने वगैरह की तो बहुत ही अच्छा लगता है। I think her wife को अच्छा लगता है। तो आज का मैच अभी तक तो वन गोल हो भी गया है और देखते हैं लास्ट टाइम पे तो इनके टू हुए थे, आज देखते हैं तीन होते हैं कि चार होते हैं या पाँच होते हैं। तो चलें जी, और मैं आ गई हूँ किचन में थोड़ा से पकौड़े ट्राई करके। तो मैंने कहा चले जी फिर किचन समेट लेती हूँ, क्योंकि किचन समेटूँगी तो ही फ्री होके बैठूँगी। तो बर्तन वैसे काफ़ी बन जाते हैं <laughs> थोड़े से टाइम में थोड़ा खाना बनता है लेकिन बर्तन काफ़ी बन जाते हैं। जी तो किचन हो चुकी है क्लीन टन टन और यहाँ पे तो मैंने कहा दोबारा दिखाती हूँ कि बारिश हो रही है और जी बारिश, बस्ती बारिश के साथ और खट्टी मीठी बातों और यादों के साथ यहाँ पे व्लॉग का होता है दी एंड। तो आप लोगों को पसंद आया होगा तो अपनी दुआ में याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।